वालो फ्रेंज वालकम छुमाने अपिसोड में हम बाग करने वाले हैं आमिर खान और अमिता बच्चन की फिल्म थक्स ऑफ हिंदूस्तान के बारे में यह बात तो किशी से चुपी नहीं है कि थक्स ऑफ हिंदूस्तान की शूटिंग है वह अल्मोस्ट 2017 से स्टार्ट हुई थ फोटो पोस्ट की थी उनकी सोचल एटोगिंग साइट स्पेक तलवार की यहां पर शूट करें थी फॉद थक्स ऑफ हिंदूस्तान इसको पैच्वक कहा जाता है यूजूली ऐसी शूटिंग चलती रहती है बिफोर फिल्म रिलीज़स सबसे बड़ी बात सामने आ रहे है सब्सक्राइब ठीर फिक पाड़ा का अपना छंचिछ चलाता है। ऑर चुला फिल्म थीats & चलन चलता है और और ऴास्धं इनदूस्तानrid थी जिसका पहला वी एफेक्स वर्क वाइफेक्स ने स्टार्ट किया था यास फ्रेंज यश्राज का स्टूडियो है जिसने पहली फिल्म अपनी शुरू की थी इनिट स्टूडियो वर्स ठाफ हिंदूस्तान अभी आप बोलोगे उसका इनाउग्रेशन तो 2016 में हुआ था तो गैस 2016 से भी पहले एक कंपणी बनके रेडी थी जो पहली फिल्म वाइफेक्स ने जिसका वी एफेक्स किया था वो थी सल्मान खान की फिल्म सुल्तान अगर आपने सुल्तान का वी एफेक्स नहीं देखा तो आपको बता दू किस तरह से रिंग के पास जो उसको इनायंस कर दिया गया सल्मान कां बिल्डिंगों से कूटते थे तो पीछे जो बिल्डिंग्स थे उनमें डेली और आड किया गया था तो मेक अ लाज़र दन लाइफ पिक्चर पहली फिल्म वाइफेक्स की जो थी यसराज की जो वी एफेक्स कंपई है वो थी सुल्त लेकिन गाइज अधित्य चोपड़ा और विक्टर विजय किष्ण आचारे उन्हों ने इस फिल्म का थाग्स अफ हिंदुस्थान का जो वी एफेक्स है वो उसकी शूट से पहले शुरू कर दिया था याने कि जितने भी क्रोमा स्क्रीन विजुल्स थे वो अल्रेड़ी से रेडी थे बिहाइंड ब्लू और ग्रीन क्रोमा स्क्रीन और उनके सामने शूट होते थे ते अमिता बच्चन के ले लो पहला स्केडियूल माल्ता में अमिता बच्चन और आमिर खान से बहुत सारे सीन वाँ शूट हुए चाहे वो फोर्ट ले लो यहां पर इंडिया में जहां पर इस फिल्म की शूटिंग में चाहे फिल्म सिटी के गाने ले लो बहुत सारी शूटिंग जो थगव हिंदूस्तान की है उसके लिए जैसे शूट होती थी वो लोग होटल रूम जहां पर भी आते थे उस दोनों को मिक्स करके जो विजूल आने वाला है वो उनको जिस तरह से फिल्म आइमक्स में आने वाली है यह करना बहुत ज़रूरी था जास्ट तो गेट अट गलर श्रे शेड ग्रेंट टेक्च्चर फिल्म किस तरह से यह कलर रो रहे है स्क्रीन के किस तरह से आएंगे इसलिए जो यश्राज प्रदक्शन का खुद का VFX यूज कर स्टे कुल मान